Hello lovely friends, welcome and welcome back to my channel Sia's world. So friends, जैसे कि मैंने आपके साथ शेयर किया था कि मैंने Body Cupid की Shower gel और इसकी एलोवेरा जेल बाय की है because मैंने ट्राई करना चाहती थी। तो फ्रेंड्स मैं इन्हें ट्राई कर चुकी हूँ, तो आज मैं इसका जो रिव्यू है आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। उससे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगी कि मेरे चैनल पर चल रहा है गिव अवे। अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मोस्ट welcome, आप भी इस गिव अवे में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। गिव अवे की वीडियो का जो लिंक है मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, देरी ना करते हुए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो, जो कि है Body Cupid की एलोवेरा जेल के बारे में और Shower gel के बारे में। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके प्राइस की और इसकी क्वांटिटी की।
सो ये है Body Cupid aloe vera 99% pure gel. ये all skin types and hair types के लिए है। इसकी क्वांटिटी आपको 200 ml मिल जाती है एंड इसकी MRP है 299 रुपीज़। फ्रेंड्स ये जो एलोवेरा जेल है मैंने बाय वन गेट वन के ऑफर में ली है। समटाइम्स आपको इस पर फ्लैट 50% ऑफ मिल जाती है और बाय वन गेट वन के ऑफर तो इस पर लगी रहती है। सो आप जब मर्जी चाहें इसे बाय कर सकते हैं। और साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पे ये भी मेंशन है कि आपको इसे ट्राई करने से पहले इसका पैच टेस्ट ज़रूर करना है। मीन्स कि फेस पे अप्लाई करने से पहले पैच टेस्ट ज़रूर कर लें, because sometimes क्या होता है कि कोई कोई प्रोडक्ट होता है हमारी स्किन टाइप को सूट नहीं करता, तो आपको पैच टेस्ट ज़रूर करना है। इसके की इंग्रेडिएंट्स मैं आपको बता देती हूँ। उसमें एलोवेरा जूस दिया गया है, प्लांट बेस्ड, इसमें नेचुरल थिकनर दिया गया है, सोडियम बेंजोएट दिया गया है, potassium sorbate and citric acid इसमें दिया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी भी दिखा देती हूँ एंड इसकी जो पैकेजिंग है मुझे काफ़ी पसंद आई है। और फ्रेंड्स काफ़ी इसकी क्वांटिटी भी मुझे लगता है कि इनफ है। ये मेरी कम से कम 2 to 3 months तो ईजिली निकल जाएगी। जैसे कि अब गर्मियाँ आ गई हैं तो गर्मियों में तो जो एलोवेरा जेल होती है वो हमारी स्किन के लिए बेस्ट होती है। तो मैं एलोवेरा जेल जो है अपने स्टॉक में ज़रूर रखती हूँ, अपनी स्किन केयर में ज़रूर इसे ऐड करती हूँ। तो चलिए अब इसे भी मैं अपनी स्किन पे आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ। साथ ही फ्रेंड्स मैं आपको इसके बेनिफिट्स भी बताती हूँ।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको अपने बालों में इसे अप्लाई करके दिखाने वाली हूँ। तो मैंने इसे इस तरह से सेक्शन करके अप्लाई करना शुरू किया था, तो मुझे लगा कि ये जो जेल है काफ़ी इजीली अप्लाई हो जाती है। और फ्रेंड्स जैसे ही मैंने इसे अप्लाई करना शुरू किया तो मुझे लगा कि इसकी जो क्वांटिटी है वो भी काफ़ी कम ही लगती है हमारे बालों में। तो फ्रेंड्स चलिए बात कर लेते हैं हमारे गिव अवे के आज के पहले कोड की। तो हमारे गिव अवे का आज का पहला कोड रहेगा एलोवेरा जेल। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इस तरह से फिर मैंने अपने बालों में इस तरह से इसे अप्लाई कर लिया है और विद इन 5 मिनट्स में ही मैंने सारे बालों में इसे अप्लाई कर लिया। तो अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं भी है मॉर्निंग में तो आप नहाने से पहले 1 घंटा पहले इसे बालों में अप्लाई कर लें। एंड इस तरह से फ्रेंड्स मैंने अपने बालों को बाद में बांध लिया था। इसी तरह से फ्रेंड्स मैंने अपने फेस पे भी इसे अप्लाई किया है और इसकी मैंने 5 से 10 मिनट्स तक फेस पे मसाज की है।
सो आप इस एलोवेरा जेल को रात को सोने से पहले भी अप्लाई कर सकते हैं और मॉर्निंग में भी अप्लाई करके इसके बाद अपना फेस वॉश कर सकते हैं।
सो आपने देखा कि मैंने इस एलोवेरा जेल को अपने बालों में भी अप्लाई किया है और स्किन पे भी अप्लाई किया है। बालों के लिए फ्रेंड्स मैं कहना चाहूँगी कि ये जो एलोवेरा जेल है काफ़ी अच्छा वर्क करती है। मैंने इसे बालों में अप्लाई करके कम से कम 1 घंटे के लिए रखा, उसके बाद मैंने अपना नॉर्मल शैम्पू वॉश किया है और उसके बाद मैंने कोई कंडीशनर अप्लाई नहीं किया था। और मेरे जो बाल थे वो शाइनी तो हुए थे, साथ ही मेरे बालों की जो फ्रिजीनेस थी वो भी कम हो गई थी। तो अगर आपके भी जो बाल हैं वो फ्रिजी रहते हैं, ड्राई रहते हैं, तो मैं कहूँगी कि आपको ये जो एलोवेरा जेल है अपने बालों में ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। और स्किन के लिए भी फ्रेंड्स मैं कहूँगी कि ये जो एलोवेरा जेल है काफ़ी अच्छा वर्क करती है, स्किन में इजीली एब्जॉर्ब हो जाती है। बस आपको इसकी जो क्वांटिटी है वो थोड़ी सी ध्यान से लेनी है, because इसकी जो क्वांटिटी है ना वो थोड़ी सी ही लगती है। और आपने देखा होगा कि जब मैं इसे बालों में अप्लाई कर रही थी तो मुझे लगा कि इसकी क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा लगेगी, लेकिन जैसे ही मैंने इस तरह से हाथों में रब करके इसे बालों में अप्लाई किया तो बड़ी ईजिली अप्लाई हो गई। और स्किन में भी फ्रेंड्स आपको जब इसे अप्लाई करना है तो क्वांटिटी वाइज ही करना है, तो जितनी क्वांटिटी आप लेंगे इसे एब्जॉर्ब होने में उतना ही टाइम लगेगा। तो आपको इसके साथ कोई भी पानी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, आप जस्ट एलोवेरा जेल को ही अपनी स्किन पे अच्छे से मसाज करें, उसके बाद आप नॉर्मल हेयर वॉश और स्किन क्लीन कर लें। तो फ्रेंड्स आप इसका जो डिफरेंस है, रिजल्ट है वो देख पाएंगे। काफ़ी अच्छा रिजल्ट है इसका, स्किन स्मूथ हो जाती है और क्लियर भी हो जाती है। साथ ही फ्रेंड्स आप जब कोई भी एलोवेरा जेल अप्लाई करते हैं उसके बाद आप मॉइस्चराइजिंग क्रीम ज़रूर अप्लाई करें, कभी भी एलोवेरा जेल को अकेला अप्लाई ना करें। जब आप फेस वॉश कर लेते हैं उसके बाद एलोवेरा जेल अकेले अप्लाई नहीं करनी चाहिए, उसके बाद मॉइस्चराइजिंग क्रीम ज़रूर अप्लाई करनी चाहिए। एंड साथ ही फ्रेंड्स मैं आपको Body Cupid का जो Shower gel है इसके बारे में भी बताना चाहूँगी।
तो ये है Body Cupid citrus love bath and shower gel. तो फ्रेंड्स इसमें एसेंशियल ऑयल दिया गया है, ये सल्फेट फ्री है, पैराबेन फ्री है। इसकी क्वांटिटी आपको 200 ml मिल जाती है और इसकी MRP है 299 रुपीज़। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया है कि ये प्रोडक्ट्स जो हैं आपको बाय वन गेट वन के ऑफर में मिल जाते हैं या फिर फ्लैट 50% ऑफ पे मिल जाते हैं। साथ ही फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि ये जो Shower gel है ये थोड़ा सा आपको ऑरेंज फ्रेगरेंस देता है और इसमें जो इंग्रेडिएंट्स दिए गए हैं वो आपकी स्किन को बिल्कुल भी ड्राई आउट नहीं करते, स्किन को पैची नहीं बनाते। और फ्रेंड्स इसमें जो इंग्रेडिएंट्स दिए गए हैं वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ। इसमें प्योरीफाइड वाटर है, सोडियम है, साथ ही फ्रेंड्स इसमें आपको एसेंशियल ऑयल मिलता है, ग्लिसरीन मिलती है, ऑरेंज एसेंशियल ऑयल मिलता है, फ्रेगरेंस है इसमें और थोड़ा सा कलर भी दिया गया है। सो इस तरह से ये जो Shower gel है आप क्या लीजिए कि एक ऑरेंज फ्रेगरेंस वाली जो है Shower gel है। तो इस पे इसका यूज़ भी बताया गया है
कि इसकी जो फ्रेगरेंस है वो काफ़ी अच्छी लगती है मुझे और इसकी भी क्वांटिटी ना काफ़ी कम लगती है। आप जब इसे लोफा पे लेते हैं तो क्वांटिटी वाइज ये काफ़ी अच्छा वर्क कर जाता है। इसकी जो फॉर्म बनती है वो भी काफ़ी अच्छी बनती है। हाँ, मैं ये कहूँगी कि इसकी जो फ्रेगरेंस है वो ज़्यादा देर तक नहीं रहती, लेकिन जैसे कि अब गर्मियाँ आ गई हैं तो गर्मियों में ना इस तरह के जो Shower gel होते हैं या फिर कूलिंग सेंसेशन वाले या फिर इस तरह के सिट्रस वाले, वो मुझे काफ़ी पसंद है। सो मैं इस तरह के Shower gel ही बाय करना पसंद करती हूँ। अगर आप भी मेरी तरह इस तरह के Shower gel पसंद करते हैं तो आप डेफिनेटली इसे बाय कर सकते हैं।
तो आज का हमारा सेकंड कोड है समर सीजन।
सो ये थी फ्रेंड्स मेरी आज की वीडियो आपके लिए। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आए, यूज़फुल लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and also press the bell icon button, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। यस फ्रेंड्स, आप मुझे इंस्टाग्राम पेज पे फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। सो मिलते हैं हमारी नई वीडियो के साथ। Thank you friends, bye bye.